Hello student, welcome to my YouTube channel computer speed. Dear students, video को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने computer speed channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक वाले बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में शेयर वाले आइकन पर क्लिक करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ओके स्टूडेंट, बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट प्राप्त हो सके। सो स्टूडेंट, आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो के अंतर्गत थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, मैंने व्यू के इन सारे ऑप्शंस को आपको कंप्लीट करवा दिया था। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो से स्टूडेंट्स हम इंसर्ट के ऑप्शंस को पढ़ने वाले हैं। इंसर्ट में जितने भी ऑप्शंस हैं स्टूडेंट्स, इन सभी को हम लोग एक एक करके सीखेंगे। सो स्टूडेंट्स, आज के लिए पहला ऑप्शन दिया है page break. Students, page break option को मैंने व्यू मेनू में नॉर्मल पे आपको बता रखा था। यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, पहला ऑप्शन क्या दे रखा है आपका पेज ब्रेक। आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, थोड़ा ध्यान से देखो। फर्स्ट ऑप्शन है स्टूडेंट्स यहाँ पे इंसर्ट का पेज ब्रेक। ये पेज ब्रेक क्या करेगा स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो थोड़ा सा। स्टूडेंट्स, आपने ये सारा डेटा यहाँ पे एक ही पेज के ऊपर राइट कर रखा है, थोड़ा ध्यान से देखो। यदि आप चाहते हो कि ये सारा डेटा दो पेज में कन्वर्ट हो जाए तो आप कहीं भी स्टूडेंट्स ऐसे लाइन के आगे आप क्या करोगे, कर्सर रखोगे ना स्टूडेंट्स, ठीक है। और इसके बाद इंसर्ट में जाके स्टूडेंट्स पेज ब्रेक ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे। थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स इस पे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे एक ब्रेक लग जाएगा, आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, ब्रेक लग गया कि नहीं लग गया। इस ब्रेक को लगने का क्या मतलब है स्टूडेंट्स, यह ब्रेक लगने की वजह से स्टूडेंट्स वहाँ से के सारे डेटा जहाँ पे ब्रेक लगा है उससे ऊपर वाला डेटा अलग पेज पे हो गया। और ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, जो यहाँ से ब्रेक लगा था वहाँ से वो वाला डेटा नीचे यहाँ पे अगले पेज पे चला गया है। स्टूडेंट्स, इस प्रकार से इसमें आपके इस डॉक्यूमेंट पे दो पेज हैं स्टूडेंट्स। पहला पेज जो ऊपर वाला आपको दिख रहा है स्टूडेंट्स, और जो दूसरा पेज है ये नीचे आपको यहाँ पे ऐसे दिख रहा है। सो स्टूडेंट्स, आपने क्या समझा अभी, इंसर्ट के इस पेज ब्रेक ऑप्शन के द्वारा यदि एक पेज पे कई सारा आपने डेटा यहाँ पे राइट कर रखा है, यानी जहाँ पे ब्रेक लगाओगे वहाँ वहाँ तक का सारा डेटा नीचे का अलग पेज पे तथा ऊपर का अलग पेज में आपको शो करेगा ना स्टूडेंट्स। इसीलिए स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे पेज ब्रेक लगाया था। तो ध्यान से देखो, ऊपर देखो अलग यहाँ पे डेटा है और नीचे वाले पेज पे अलग से यहाँ पे डेटा आपको दिख रहा है ना स्टूडेंट्स। थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, जब मैं इसके इस पेज ब्रेक ऑप्शन पे जा रहा हूँ तो यहाँ पे आपको छोटा सा एक आइकन आपको दिख रहा है। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ना स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो आपको कई सारा ऑप्शन दिया, एडिट पेज ब्रेक और डिलीट पेज ब्रेक। स्टूडेंट्स, यदि मैं डिलीट पे क्लिक करूँगा तो मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ, एडिट पे क्लिक करूँगा तो इसे क्या कर सकता हूँ, एडिट कर सकता हूँ ना स्टूडेंट्स। सो यदि मैं अभी डिलीट पे क्लिक करूँगा तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, जो आपको पेज दो भागों में बट गया था अभी सारा सिंगल पेज पे आपको दिखेगा। सो मैं क्लिक करता हूँ, अब ध्यान से देखो मैंने क्लिक कर दिया स्टूडेंट्स, आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स क्या हुआ, डेटा सारा का सारा एक पेज के ऊपर आपको दिखा कि नहीं दिखा। यहाँ पे ये देखो ऊपर वाला है और ये नीचे वाला आपको यहाँ पे दिख रहा है। स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों ने इंसर्ट का फर्स्ट ऑप्शन सीख लिया होगा। यहाँ पे पेज ब्रेक, पेज ब्रेक का प्रयोग आप जब कर सकते हो स्टूडेंट्स, जब कभी भी आप अपने पेज के ऊपर राइट कर रहे हो और डेटा ओवरफ्लो होकर दूसरे पेज पे जाना चाहता है, सो आप अपनी इच्छा अनुसार जहाँ से भी डेटा दूसरे पेज पे रखना चाहते हो वहाँ पे ब्रेक पे लगा दो, ऑटोमेटिकली नीचे वाला डेटा नेक्स्ट पेज पे आपका यहाँ पे चला जाएगा और ऊपर वाला जो आपका डेटा होगा उस पेज पे आपके रुक जाएगा ना students. Okay students, I hope आप लोगों ने पेज ब्रेक ऑप्शंस सीख लिया होगा। नीचे वाला ऑप्शन देखोगे स्टूडेंट्स, कई सारे ऑप्शन आपको दे रखा है, जैसे मोर ब्रेक पे क्लिक करो स्टूडेंट्स, ये देखो रो ब्रेक है, कॉलम ब्रेक भी है। यहाँ पे मैनुअल ब्रेक पे जब आप क्लिक करोगे ना स्टूडेंट्स, जैसे ही आप क्लिक करोगे ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, इंसर्ट ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ आया, line break, column break, page break, ठीक है। इसी में स्टूडेंट्स नीचे जाओगे तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, लेफ्ट पेज भी आपको दिखा रहा है। जैसे ही मैंने लेफ्ट पेज पे सेलेक्ट किया स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो मैंने जहाँ भी कर्सर रखा होगा वहाँ तक का सारा पेज लेफ्ट में चला जाएगा और जो नीचे वाला पेज होगा वो अगले पेज पे आपको डिस्प्ले हो जाएगा। मैं क्लिक करता हूँ, अब ध्यान से देखो मैंने क्लिक किया स्टूडेंट्स, ये देखो क्लिक कर दिया स्टूडेंट्स, तो क्या हुआ, अभी देखो जहाँ पे कर्सर था वो ये वाला ऊपर वाला लेफ्ट पेज बन गया और जो नीचे वाला होगा स्टूडेंट्स वो राइट पेज बन गया ना स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स सो आप यहाँ पे ब्रेक ऑप्शन का प्रयोग यानी इंसर्ट में जो भी आपको ब्रेक दिख रहा है स्टूडेंट्स, केवल आप पेज को पेज को डिवाइड करने के लिए प्रयोग कर सकते हो। स्टूडेंट्स आई होप आपने पेज ब्रेक, मोर ब्रेक्स के ऑप्शन को आपने सीख लिया होगा। ओके स्टूडेंट्स, आइए अगले ऑप्शन को कंटेन करते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स थोड़ा ध्यान दीजिए, इंसर्ट मेनू के अंतर्गत स्टूडेंट्स अगला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है मोर ब्रेक्स के बाद स्टूडेंट्स, इन दोनों ऑप्शन को मैंने करा दिया है। अगला ऑप्शन दिया इमेज स्टूडेंट्स, जैसे आप इंसर्ट वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो इमेज पे क्लिक करोगे आपको एक डायलॉग बॉक्स आपको प्राप्त हो जाएगा। सो मैं क्लिक करता हूँ, आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे इंसर्ट इमेज करने के लिए एक बॉक्स खुल चुका है। आपको अपना इमेज यहाँ से सेलेक्ट करना है स्टूडेंट्स, जिसमें भी आपने पिक्चर रखा है। मेरे पास स्टूडेंट्स ध्यान से देखो इस साउंड नाम वाले इस फोल्डर में फ़ोटोज हैं। मैं क्लिक करता हूँ स्टूडेंट्स, मुझे कुछ फ़ोटोज यहाँ पे नज़र आ चुकी हैं। मैं जिस फोटो को सेलेक्ट करके स्टूडेंट्स यहाँ पे क्लिक कर दूंगा ना स्टूडेंट्स, वो फोटो मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, मैं सेलेक्ट करके इसे ओपन करता हूँ। आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स क्या हुआ, फोटो आपको दिख गया कि नहीं दिख गया यहाँ पे देखो तो स्टूडेंट्स, मैंने जो ब्रेक लगाया था ऊपर आपको कमांड कराई थी स्टूडेंट्स, वो वाली ब्रेक यहाँ पे लगी हुई है। मैं यहाँ पे क्लिक करके इसे डिलीट कर देता हूँ। अब ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, आपका पेज यहाँ पे नज़र आ गया कि नहीं आ गया। अपनी इच्छा अनुसार इसकी साइज को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो स्टूडेंट्स। आप ध्यान से देखो, मैं साइज यहाँ पे छोटा कर दिया हूँ इस पेज की, इस इमेज की। आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, अब इमेज की साइज़ यहाँ पे छोटी है, मैं जहाँ भी एडजस्ट करना चाहूँगा मैं ऐसे अपने टेक्स्ट के साथ इसे मैनेज कर सकता हूँ। स्टूडेंट्स आप ध्यान से देखो, टेक्स्ट के साथ बिल्कुल आपका यहाँ पे मैनेज किया जा रहा है ना स्टूडेंट्स। ये देखो जहाँ पे उठा रहा हूँ, जहाँ से उठा कर रखना है रख दो, टेक्स्ट ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पे स्क्रॉल होके अलग जगह पे आपको चला जाएगा और अपने आप इस इमेज को कहीं भी ऐसे क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो। स्टूडेंट्स इमेज और टेक्स्ट के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन है। देखो libreoffice के अंतर्गत स्टूडेंट्स यहाँ पे आप अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी इमेज को उठा के ऐसे रखोगे, टेक्स्ट ऑटोमेटिकली उसके लिए जगह क्या करेगा यहाँ पे, यहाँ पे छोड़ दे रहा है। देखो तो जहाँ पे लेके जा रहा हूँ ऑटोमेटिकली वहाँ पे जगह आपको यहाँ पे मिल जा रही है। स्टूडेंट्स आई होप आपने इंसर्ट मेनू की इस ऑप्शन को सीखा होगा। ध्यान से देखो, एक बार और फिर से बता देता हूँ, आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। स्टूडेंट्स इंसर्ट में जाना है, इमेज नाम की इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, यानी जो भी आपको फोटो वाला फोल्डर होगा उसको सेलेक्ट करके आप यहाँ से ओपन नाम के इस ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे ना स्टूडेंट्स। आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, फोटो जो आपको यहाँ पे ऐसी मिल जाएंगी। स्टूडेंट्स वो वाली फ़ोटो इसलिए यहाँ पे रिप्लेस हो गई क्योंकि वो ऑलरेडी क्या थी, सेलेक्टेड थी। यदि किसी फ़ोटो को सेलेक्ट करके दोबारा से इंसर्ट किया जाएगा स्टूडेंट्स तो क्या होगा पता है, वो फ़ोटो स्टूडेंट्स वहाँ से क्या हो जाएगी आपकी, हट जाएगी और ये वाली फ़ोटो जो वहाँ पे क्या हो जाएंगी, इंसर्ट हो जाएंगी। थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, जो मैंने फ़ोटो अभी इंसर्ट किया था वो सामने आपके यहाँ पे इंसर्टेड नज़र आ रही है। स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों को यहाँ पे ध्यान से देखो स्टूडेंट्स का यहाँ पे इमेज वाला ऑप्शन आपको क्लियर हो चुका होगा। सो स्टूडेंट्स आइए अगले ऑप्शन को स्टूडेंट्स यहाँ पे कंटेन करते हैं। स्टूडेंट्स थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे तो अगला ऑप्शन दे रखा है स्टूडेंट्स चार्ट। चार्ट पे अगर मैं क्लिक करूँगा स्टूडेंट्स तो आप अपने इस राइटर के अंतर्गत यानी libreoffice Writer में चार्ट को इंसर्ट कर सकते हो ना स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट्स आप चार्ट को कैसे इंसर्ट करोगे थोड़ा ध्यान से देखो। स्टूडेंट्स चार्ट को इंसर्ट करने के लिए आप यहाँ पे इंसर्ट में जाओ और चार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप चार्ट पे क्लिक करोगे स्टूडेंट्स, आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे चार्ट इस तरीके से खुल के आपके सामने नज़र आ जाएगा। स्टूडेंट्स ध्यान से देखो ऊपर यहाँ पे तो चार्ट की प्रॉपर्टीज यहाँ पे आपको प्रॉपरली खुल के मिल चुकी हैं। स्टूडेंट्स आप जैसे मर्जी वैसे इनका प्रयोग करना चाहते हो कर सकते हो ना स्टूडेंट्स। सो आइए स्टूडेंट्स ध्यान से देखो चार्ट को मैंने इंसर्ट कर दिया है। आप अपनी इच्छा अनुसार इनको क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। स्टूडेंट्स कैसे चेंज करोगे थोड़ा ध्यान से देखो। आप यहाँ पे जाओ स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो चार्ट का टाइप क्लिक करोगे ना तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स चार्ट का टाइप आपको मिल जाएगा। चार्ट कई प्रकार के होते हैं स्टूडेंट्स, आप इच्छा अनुसार जो भी चार्ट रखना चाहते हो रख सकते हो। ये देखो बार टै बार है, पी है, एरिया है। स्टूडेंट्स जिस चार्ट पे मैं क्लिक कर रहा हूँ आप ध्यान से देखोगे नीचे तो यहाँ पे चेंजेस आपको हो रहा होगा।
डायरेक्टली आपको प्रीव्यू नीचे शो हो रहा है स्टूडेंट्स। देखो लाइन पे क्लिक कर रहा हूँ तो लाइन वाले में, स्कैटर वाले पे क्लिक किया तो स्कैटर वाले में आ गया, बबल वाले पे क्लिक किया तो बबल, नेट वाले पे क्लिक किया तो नेट आ जाएगा स्टूडेंट्स। कॉलम एंड लाइन पे क्लिक किया तो कॉलम एंड लाइन वाले आपको ऑप्शन यहाँ पे क्या हो रहा है, मिल रहा है ना स्टूडेंट्स। सो यदि मुझे कॉलम वाला बनाना है तो मैं कॉलम वाले को क्या करूँगा, यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा स्टूडेंट्स। ठीक है, मुझे थ्री डी लुक दिखाना है तो मैं थ्री डी लुक को भी यहाँ पे दिखा सकता हूँ क्लिक करके। ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, ये बिल्कुल थ्री डी के जैसा आपको नीचे यहाँ पे देखो बन के आपको आ चुका है। ठीक है, रियलिस्टिक यहाँ पे लिखा है, आप सैंपल भी कर सकते हो स्टूडेंट्स, तो सिंपल सिंपल आपको दिखेगा। यदि रियल जैसा करना है तो आप यहाँ पे इस पर क्लिक कर सकते हो स्टूडेंट्स। ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं, आप जिसमें भी क्लिक करोगे उस तरह का वो आपका यहाँ पे चेंज हो जाएगा। कोन पे क्लिक करोगे तो कोन आ जाएगा। ठीक है, सिलेंडर पे क्लिक किए तो इस तरीके का आपका आया। ठीक है स्टूडेंट्स, और भी ऑप्शंस हैं स्टूडेंट्स। बार पे क्लिक करते ही बार के जैसा आपको नज़र आ जाएगा। स्टूडेंट्स, ये पूरा का पूरा चार्ट की सेटिंग थी। मैं ओके वाली बटन पे क्लिक कर देता हूँ। ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, आपका यहाँ पे चार्ट किस तरीके से दिख रहा है। चार्ट का टाइप बता रखा हूँ स्टूडेंट्स। चार्ट एरिया देखो, चार्ट एरिया पे क्लिक करूँगा स्टूडेंट्स तो चार्ट के लिए एरिया आ जाएगी। यहाँ पे चार्ट के एरिया में कैसा आपको लगाना है लाइंस वगैरह, आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ से सेलेक्ट ऐसे कर सकते हो। इसके लिए आप कलर देना चाहते हो तो कलर भी दे सकते हो। इसकी मोटाई देना है स्टूडेंट्स, तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे इसकी मोटाई को भी आप क्या कर सकते हो, दे सकते हो ना स्टूडेंट्स। ध्यान से देखो, मैं जैसे ही ओके करूँगा आप देखो यहाँ पे इसका बॉर्डर लग गया कि नहीं लग गया ये पूरा का पूरा। वैसे ही स्टूडेंट्स आप ध्यान से देखो चार्ट वाल दिया है स्टूडेंट्स एरिया की बात। ठीक है, तो आप जो भी कलर इसे देना चाहते हो उसको भी आप दे सकते हो स्टूडेंट्स। ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये वाला कलर लिया है, अभी मैं चेंज कर देता हूँ कलर को, थोड़ा सा नज़र आएगा आपको ऐसे। ठीक है, यदि ओके करूँगा स्टूडेंट्स, ठीक है, इसको थोड़ा मोटा भी कर सकता हूँ, ये देखो मोटा हो गया। ओके करते ही स्टूडेंट्स देखो अभी नीचे वाला लग गया कि नहीं लग गया, यहाँ पे देखो तो अभी ये वाला। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी तरीके से स्टूडेंट्स यहाँ पे थ्री डी व्यू, ठीक है, थ्री डी व्यू के अंतर्गत आप थ्री डी व्यू जैसा दिखा सकते हैं स्टूडेंट्स यदि आप चाहते हो तो। ठीक है, आगे स्टूडेंट्स देखो तो आप यहाँ पे डाटा रेंज दिया स्टूडेंट्स, डाटा को करने के लिए यहाँ पे डेटा टेबल की बात कर रहा है स्टूडेंट्स। आप यहाँ पे डेटा को टेबल को चेंज कर सकते हैं, जैसे रो वन रो टू दिया स्टूडेंट्स, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसे बदल सकते हो। जैसे कि रो वन दिया स्टूडेंट्स तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि फर्स्ट लिख देता हूँ स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो यहाँ पे फर्स्ट देखो तो अभी ऑटोमेटिकली डेटा वहाँ का चेंज हो जाएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पे लिख देता हूँ सेकेंड, ये देखो, और यहाँ पे लिख देता हूँ थर्ड इस तरीके से, और यहाँ पे लिख देता हूँ स्टूडेंट्स यहाँ पे फोर्थ, ये देखो, ठीक है स्टूडेंट्स ऑटोमेटिकली जैसे मैं ओके वाली पैटर्न पे क्लिक करूँगा स्टूडेंट्स क्या कर लेगा यहाँ पे इसे ले लेगा। वैसे भी स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो आप ध्यान से, यहाँ पे फर्स्ट हो चुका है, सेकेंड और थर्ड हो चुका है, और ये वाला आपका फोर्थ है। मैं कहीं भी क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, इसको भी देखो यहाँ पे फोर्थ में कन्वर्ट कर दिया है। स्टूडेंट्स ध्यान से देखो स्टूडेंट्स ऊपर कुछ प्रॉपर्टीज बार आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, इनका क्या मतलब है इसको भी थोड़ा आप यहाँ पे देख लो। सो यदि आप किसी मान लो एक कॉलम को डिलीट करना चाहते हो स्टूडेंट्स, या कॉलम तुमको बनाना है, ठीक है, आपको यहाँ पे, तो आप क्या कर सकते हो स्टूडेंट्स, यहाँ से एक कॉलम यहाँ पे ले सकते हो, चाहे रो यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। डिलीट करना है तो आप डिलीट भी कर सकते हो, जस्ट कर्सर रखोगे ऐसे स्टूडेंट्स और डिलीट नाम के इस ऑप्शन पे क्या करोगे, क्लिक कर दोगे, ठीक है। देखो एक कॉलम यहाँ पे डिलीट हो गया कि नहीं हो गया। यहाँ पे यदि ऐड क्लिक कर रहे हैं, ऐड पे क्लिक करोगे तो आपको ऐड भी वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। वैसे कॉलम को ऐड करने के लिए भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखा है स्टूडेंट्स। देखो इंसर्ट कॉलम पे क्लिक किया, एक कॉलम यहाँ पे बन गया है। तो जो भी कुछ रखना है रख भी सकते हो, नहीं चाहिए तो आप इसे डिलीट भी क्या कर सकते हो, कर सकते हो। सो मैंने क्लिक किया स्टूडेंट्स और डिलीट कर दिया। यहाँ पे ओके पे क्लिक करते ही स्टूडेंट्स ध्यान से देखो आपका डेटा यहाँ पे इस तरीके से आपको नज़र आ रहा है। स्टूडेंट्स आप यहाँ पे अलग-अलग में सारे में क्या कर सकते हो, अपना चेंज करके देख सकते हो स्टूडेंट्स। यानी आपका यहाँ पे जो भी ऑप्शन मिलेगा वो चार्ट से रिलेटेड ही है ऑप्शन स्टूडेंट्स, ठीक है। आप अपने इच्छा अनुसार इसको जैसे भी मैनेज करना चाहते हो कर सकते हो स्टूडेंट्स। ध्यान से देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे, यहाँ पे सारा कुछ ऑप्शन दे रखा है, ठीक है, चार्ट से रिलेटेड। आप जो भी अप्लाई करना चाहते हो आप उसे अप्लाई कर सकते हो। सो स्टूडेंट्स ये था libreoffice का चार्ट। आइए स्टूडेंट्स अगले ऑप्शंस को कंटेन करते हैं। स्टूडेंट्स थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, अगला ऑप्शन क्या दे रखा है आपको यहाँ पे, मीडिया। मीडिया के अंतर्गत स्टूडेंट्स आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे गैलरी से आप जो भी कुछ इंसर्ट करना चाहते हो स्टूडेंट्स ले सकते हो। ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, गैलरी कहाँ पे ओपन हो गई, यहाँ पे खुला है कि नहीं खुला है। अब जो भी आपको गैलरी में से चाहिए आप उसे ड्रैग कर दोगे ना स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो ऐसे, ठीक है, पकड़ के छोड़ दोगे वो ऑटोमेटिकली आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा ना स्टूडेंट्स। ये देखो मैंने यहाँ पे छोड़ा, ये देखो यहाँ पे आ चुका है कि नहीं आ चुका है स्टूडेंट्स। तो जो भी आपको चाहिए इस मीडिया के अंतर्गत यानी इस गैलरी से स्टूडेंट्स आप क्या कर सकते हो, अपनी इच्छा अनुसार जो भी कुछ ऑप्शंस चाहिए आप डायरेक्टली इनको ट्रैक कर दोगे, वो चीज़ आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, मिल जाएगा ना students. Okay students, I hope आप लोगों ने समझ लिया होगा इसे। आइए स्टूडेंट्स अगले ऑप्शंस को कंटेन करते हैं। थोड़ा ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगला ऑप्शन देखो स्टूडेंट्स, इसी में मीडिया के अंतर्गत यहाँ पे जो मीडिया दिया है इसी में नेक्स्ट ऑप्शन दिया स्कैन। तो स्कैन ऑप्शन जब यूज कर यूज होगा स्टूडेंट्स जब आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप computer से आपने अपना स्कैनर या किसी भी प्रकार का कैमरा जो फ़ोटो खींचता हो या कोई फ़ोटो स्कैन करने वाला या कुछ भी स्कैन करने वाला स्कैनर डिवाइस अटैच होगी तो ऑटोमेटिकली आप वहाँ से उनको स्कैन करके अपने इस computer में, अपने libreoffice में क्या कर सकते हो, यहाँ पे अपने libreoffice Writer डॉक्यूमेंट पे ले सकते हो। तो स्कैन ऑप्शन जब करेगा, काम करेगा स्टूडेंट्स, जब आपके computer से स्कैनर क्या होगा स्टूडेंट्स यहाँ पे अटैच्ड होगा तभी ये काम करेगा। तो स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों ने गैलरी और स्कैन ऑप्शंस को समझ लिया होगा। अगला ऑप्शन दिया स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो ऑडियो और वीडियो। स्टूडेंट्स ये क्या करेगा, आप देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे इम्प्रेस में आप ऑडियो वीडियो इंसर्ट कर सकते हो, लेकिन स्टूडेंट्स इसमें भी किया जा सकता है यदि आप चाहते हो। ठीक है, तो मैं ऑडियो पे यहाँ पे क्लिक करूँगा ना स्टूडेंट्स, तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स इस तरह का आपका एक डायलॉग बॉक्स खुल गया है। यहाँ पे देखो तो स्टूडेंट्स इसमें कुछ ऑडियो है, मैं किसी को भी सेलेक्ट करके यहाँ पे जैसे ही मैं ओपन नाम के इस ऑप्शन पे क्लिक करूँगा ना स्टूडेंट्स, आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स एक ऑडियो फाइल इस तरीके से आपकी यहाँ पे खुल के नज़र आ चुकी है। मैं जैसे ही प्ले करूँगा स्टूडेंट्स ये क्या हो जाएगा, आपका प्ले हो जाएगा। मैं क्लिक करता हूँ स्टूडेंट्स, ध्यान से देखो प्ले हुआ, लेकिन आपको आवाज़ नहीं आई क्योंकि साउंड नहीं था। मैं फिर से प्ले करता हूँ, अब ध्यान से देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे स्टूडेंट्स साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा स्टूडेंट्स। ठीक है, अब ध्यान से देखो यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ, ये प्ले हो रहा है, देखो तो प्ले हो रहा है, क्लिक करते हैं इसका मतलब साउंड चल रहा होगा। ओके स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में स्टूडेंट्स मुझे जितना बताना था, ठीक है, वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे मीडिया तक के सारे ऑप्शंस को बता रखा है, यानी page break, more page break students, image, chart और मीडिया, ये पांच ऑप्शंस को मैंने आज स्टूडेंट्स आपकी आज की इस वीडियो में मैंने आपको करा दिया है। स्टूडेंट्स वीडियो समझ में नहीं आई है तो प्लीज़ वीडियो को बार-बार रिपीट करके देखें, जिससे कि वीडियो में बताई गई बातें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएं। Okay students, computer speed channel की वीडियोज को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.